अस्सलाम वालेकुम my dear student, how are you बेटा? Hope you all are fine. Today our subject is EVS, lesson number 6, cleanness worksheet. Okay बेटा, तो मैंने आपको कॉन्सेप्ट रिकॉल करा चुकी हूँ। ये हार्ड वर्ड्स भी मैं आपको 5 टाइम अपनी नोटबुक में लिखने दे चुकी हूँ, जिसका बाकी है वो लिख लेना। ये ट्रू एंड फॉल्स है बेटा, ये भी आपको 1 टाइम अपनी EVS की नोटबुक में मैंने लिखने बोल चुकी हूँ बेटा, ये भी आपको अपनी EVS की नोटबुक में 1 टाइम लिखना है, जिसका बाकी हो वो लिख ले। उसके बाद हम लोगों ने ये फिलिंग द ब्लैंक्स है, ये भी हम लोग करवा चुके हैं बेटा, ये भी आपको 1 टाइम अपनी नोटबुक में लिखनी है। अब हम लोग देखते हैं answer the following question in one sentence. Okay, तो first is with what should we wipe our self, कि हम लोग हमारे आप को कैसे, किस चीज़ से साफ करते हैं। The answer is we should wipe our self with a clean towel. कि अगर हम लोग नहा के बाद बाहर निकलते हैं तो पानी हम लोग क्लीन टॉवल से हमारा बदन पानी से पोंछते हैं। ओके बेटा। Second is when should you wash your hand, तुम्हारे हाथ तुमको कब धो, धोते हो तुम लोग तुम्हारे हाथ? Answer is we should wash our hands with soap and water before and after every meal and also after we visit the toilet. कि हम हमारे हाथ किससे धोते हैं? साबुन और पानी से धोते हैं। कब? हमारे खाने से पहले और खाने के बाद, और जब हम लोग वॉशरूम यानी टॉयलेट जाके आते हैं उसके बाद हम लोग हमारे हैंड्स वॉश करते हैं। Third is what make your teeth healthy, तुम्हारे दांत को हेल्दी तुम लोग कैसे रखते हो, उसे किस चीज़ से बोलते हैं हेल्दी दांत? Brushing your teeth twice a day will make your teeth healthy. दिन में 2 बार ब्रश करने से हमारे दांत हेल्दी रहते हैं। दिन में 2 बार मीन्स सुबह में और रात में सोने से पहले हमें हमेशा ब्रश करना चाहिए। इससे क्या होता है बेटा? इससे हमारे जो दांत टीथ है, हमारे जो दांत है वो हेल्दी यानी साफ सुथरे रहते हैं। Fourth is why is it your duty to keep our classroom clean, कि तुम्हारी ड्यूटी क्यों है तुम्हारे क्लासरूम को क्लीन रखने की? तो answer is our classroom belong to us, so it is our duty to keep it clean. कि हाँ, जो क्लासरूम है वो हमारा है, वहाँ पे हम लोग पढ़ते हैं, हम लोग हमारा पूरा काम करते हैं, हम लोग खेलते हैं, खाना खाते हैं, राइट। तो अगर वो हमारा क्लासरूम है तो ये हमारी ड्यूटी बनती है ना बेटा कि हम लोग उसे क्लीन रखें।
Fifth and last, how can we keep our neighbourhood clean? कि हमें हमारे घर के आजू बाजू की जगह जो होती है जिसे नेबरहुड बोलते हैं, उसे हमें कैसे क्लीन रखना चाहिए? The answer is we can keep our neighbourhood clean by not throwing any paper or garbage on the road or outside the dustbin. कि हमें, हम इस तरह हमारा नेबरहुड क्लीन रख सकते हैं कि हमारे जो आजू बाजू हमारी जगह है वहाँ पे हमें ना पेपर फेंकना है, ना हमें कचरा फेंकना है, ना हमें रोड पे फेंकना है। यह सब कचरा हमें कहाँ फेंकना है? हमें डस्टबिन में फेंकना है। इससे हम हमारे नेबरहुड यानी हमारे आजू बाजू घर की जो जगह होती है उसे हम साफ सुथरा रख सकते हैं। तो बेटा ये आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन है, ये आपको, ये भी आपको अपने EVS की नोटबुक में one time, only one time लिखना है। ओके बेटा, कुछ भी क्वेरी हो तो आप मुझे पूछ सकते हो और प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करो, ये कंपलसरी है। अगर आप हमारे वीडियो को लाइक करेंगे तो हमें पता चलेगा कि आप ये वीडियो देख रहे हो, तो आपकी अटेंडेंस इसके अंदर, इसके द्वारा हम लिख पाएंगे कि आप वीडियो लाइक कर रहे हो। और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब बिल्कुल करो। ओके बेटा, अल्लाह हाफिज़।